सतना जिले में एक वर्फिर पुलिस का दमनकारी रूप सामने आया जूटे मामले में फसाने और जूटा बैयान दर्च करने को लेकर चार युवक को गिरफतार कर ठाहने में उनके साथ जात्ती कर जब अरज़स्ती जुर्म कबोल कराने की कोशिश की गई मामले में तीनों पुलिस कर्मी को पुलिस अधिक्षक सतना से लाइन अटेच किया है सतना जिले के जेतवारा थाना में तीन पुलिस कर्मी उने बजरंग दल के चार यूवक को उनके घर से थाने ले आए और उनको जूटे मुकदमे में फसाने का प्रयास किया लेकिन जब चारो यूवक को ने बयान देने से मना कर दिया तो पुलिस अपनी जात्ती में उतर आई और चारो यूवक को थाने के अंदर बंद कर बहरहमी से मारा और जुर्म कबूल करने के लिए बोला आरोपी की माने तो बीते दिनों जेतवारा कजबे में कारीकर्म के दौरान पंडाल में आग लग गई थी जिसकी शिकायत आयोजग द्वारा थाने में दर्च कराती हुई थाने में संध्य व्यक्त किया गया था इसी बात को लेकर पुलिस ने चार यूवक को बीते दिन दोपर एक बजे उनके घर से ले आई और उनके साथ बहरहमी से मार पीट की हाला कि इस मामले में जब बजरंग दल के लोगों को भनक लगी तो सभी लोग इखटा होकर थाने पहुचकर चारो यूवक को को छुड़ाया करता रोहित दवन अतुल गुप्ता और मुन्नु तोमर ऐसे तीन चार करता हों को पुलिस वालों ने उख़ा करके जबरंग सड्यंद को वग घर से और इनके उपर जूटी मनगणत कहानी बना के रोहित दवन को वहां से उख़ा करके और सुबह बारा बजे से अभी रात क दस बजे तर ये घुमाते रह गए इनको ठाने के अंदर बांध करके वेल्टों से बीटा इनके पूरे शरीव पर खाओ बने हुए है जब हम लोगों को चार-पांच बगे पता चला कि हमारे कारकरता को ठाना में बांध करके वाले पीड रहे हैं हम और हमारे बजे मिल के गए और वहां पर घटना को जाना किया इनको बांध करा ले गए उनके पूरे शरीर पर खाओ के नस्यान है जब कि जूटा दवाब बना गाए आपके उपर आपके उपर हम और मुकरमा ला देंगे और कारवाही करेंगे और अभी कुछ नहीं है हम रात में तुमको बताए बजरंग दलव दूसरे संगठन के पदधिकारियों के जरिये पुलिस के वरिष अधिकारियों तक ये बात पहुची तब जेतवारा पुलिस ने अपनी गर्दन बचाने के लिए यूफको को डॉक्टर से मिलकर फरजी मेडिकल करवा दिया इस बास से संगठन के लोग अस संतुष्ट थे लिहाजा जिले के पुलिस अधिक्षक से शिकायत कर यूफको को पुनह मेडिकल कराने के लिए कहा और चारों यूफको को दुबारा मेडिकल कराने के लिए देर राज जिला अस्पताल लाए गया जहां उनका पुनह मेडिकल कराया जा रहा है जैतवारा पुलिस में तीन लोगों को एक पुदान अरक्षक और दो अरक्षक हैं जिनको निलम्मन किया गया है उनके दोरा मारपीट करने का पूच्दाश के दोरा एक मामला परकाश में आया है और उसमें आगे की जाच उनको निलम्मन करके हटा दिया गया है आगे की जाच SDP के द्वारा की जावे